मैंने हाल ही में एक स्मोक डिटेक्टर खरीदा और बॉक्स पर एक छोटा सा रेडियो एक्टिव सिंबल देखा, जिसने मुझे सोच में डाल दिया, स्मोक डिटेक्टर्स रेडियो एक्टिव क्यों होते हैं? खेर इस वीडियो में हम इस smoke detector के अंदर क्या है वो पता लगाएंगे देखेंगे कि यह कैसे काम करता है और समझेंगे कि धुए का पता लगाने के लिए radioactive decay का इस्तमाल कैसे किया जाता है इसके अलावा आखरी तक बने रहें जहां हम दो संबंधित topics या branches पर बात करेंगे Geiger counters कैसे काम करते हैं और high atomic numbers वाले atoms counter intuitively छोटे क्यों होते हैं यह वीडियो PCB वेद्वारा sponsor किया गया है उन पर बात में और बात करेंगे लेकिन अभी के लिए चलो शुरू करते हैं जब हम smoke detector को खोलते हैं तो हमें बहुत सारे components मिलते हैं यहां हमारे पास battery है जो लगबख हमेशा dead ही रहती है और इसे बदलने की जरूरत पढ़ती है मजा कर रहा हूं लेकिन सच में और यहां हमारे पास है piezo electric speaker जो alarm और यह chirp sound दोनों produce करता है जो सच में दुनिया की कुछ frustrating आवाजों में से है इसके बाद हमारे पास है आर पार छेदवाला printed circuit board और PCB जो कुछ basic components को पकड़के रखते हैं और इसे ऐसे design किया गया है कि आप बहुत सस्ते हैं PCB पर हमारे पास main microchip है और आखरी में हमारे पास इस smoke detector का heart है एक metal cylinder जिसके चारों तरफ air और smoke के अंदर आने के लिए went होते हैं इस dome के अंदर एक छोटा cylinder है जिसके उपर एक metal के disc और दूसरी नीचे की तरफ है जिसमें plastic उन्हें अलग रखता है और दोनों को पकड़ कर रखता है नीचे की disc के center में एक छोटा सा well है जिसके अंदर 300 nanograms का isotope amerigium 241 है जो radio active है और इसी वज़े से packaging पर इस symbol की जरूरत पढ़ती है इससे पहले कि हम आगे बढ़ें यह कहना जरूरी है कि इस तरह के ionizing smoke detector को खोलना खतरनाक है और इसे कभी नहीं खोलना चाहिए adult supervision के साथ भी नहीं amerigium जैसा की हमने कहा radio active है और जब यह metal cylinder के अंदर होता है तो यह पूरी तरह से safe होता है लेकिन इसके बाहर यह बहुत खतरनाक है खास कर सांस के जरीए या निगलने से अंदर जाने पर हम इसे अलग कर देते हैं ताकि आपको ना करना पड़े और इसके साथ ही चलिए आगे बढ़ते हैं तो यह radioactive contraption smoke को detect कैसे करता है radioactive emeritium 241 की थोड़ी सी मात्रा alpha particles को emit करती है जो कि बहुत ज़ादा energetic बहुत ही तेजी से move होने वाले helium nuclei है जिसमें दो protons, दो neutrons और कोई electrons नहीं है और इसलिए positively charged ions है कितने तेज? वे लगभग 15,000 km प्रति सेकंड की स्पीड से emeritium की nucleus से बाहर निकलते हैं जो कि light की स्पीड का लगभग 5% है और International Space Station 2000 गुना तेज है काइनेटिक एनरजी की इतनी ज्यादा मात्रा ही radiation को खतरनाक बनाती है वैसे दूसरे तरह के radioactive decay बीटा और गामा डिके हैं जो तेजी से चलने वाले electrons और high energy वाले photons हैं हाला कि ionizing smoke detectors में emerisium 241 मुख्य रूप से alpha particles को generate करता है क्योंकि यह positively charged helium nuclei हच से ज्यादा तेजी से बाहर निकलते हैं alpha particles atmosphere में atoms में चले जाते हैं और उनके electrons को बंद कर देते हैं इस प्रकार यह positively charged nitrogen, oxygen, iron gases और हजारो free electrons create करता है ध्यान दे कि कोई भी atom या molecule जिसने एक electron खोया है या gain किया है charge होता है और उसे iron कहा जाता है वास्तव में एक single alpha particle में लगभग 10,000 positively charged oxygen nitrogen ions और हजारों electrons को बनाने जितनी energy होती है इस process को ionizing radiation कहा जाता है मेरे एक professor ने एक बार alpha particles को एक pottery shop में बुल की तरह बताया था alpha particles हर चीज में दौलते हैं जिससे atomic chaos create होता है यहाँ emeritium 241 के साथ एक cloud chamber की तस्वीर है और इसमें आप अलग-अलग alpha particles से बनाए गए parts को देख सकते हैं वैसे जिसने भी इन radioactive smoke detectors की ionizing smoke detectors के रूप में marketing की है वो एक genius है क्यूंकि सच तो यह है कि कोई भी radioactive smoke detector कभी नहीं खरीदेगा लेकिन हम इस विशे से दूर हटते हैं इस device के बाहर यह electrons और positively charged atmospheric ions फिर से जुड़ेंगे और neutral हो जाएंगे हालकि इस contraction में जिसे ionization chamber कहा जाता है हम smoke का पता लगाने में मदद लेने के लिए alpha decay को इस्तमाल करेंगे और ऐसा करने के लिए हम दो metal disc का use करेंगे और बैटरी से voltage के उपर और नीचे की disc पर लगाएंगे जिससे की उपर का हिस्सा positively charged हो और नीचे का negative जैसा कि आप जानते हैं negative charges और positive charges attract होते हैं जिससे negatively charged electrons उपर की positively charged metal plate से attract होते हैं और इसके विपरीत positive oxygen और nitrogen ions नीचे की जो एक current है और इस chip में circuitry का इस्तमाल करके हम उपर की plate पर खीचे गए current को नाप सकते हैं जो की normal conditions में होता है जब कोई smoke नहीं होता है अगर आपको और exact number चाहिए तो इस smoke detector या alpha source में emeritium की मात्रा हर second लगभग 37,000 alpha particles emit करती है जिसके परिणाम सरूप सैक्रों लाखों इलेक्ट्रॉंस को उनके atoms से खीच लिया जाता है लेकिन यहां केवल 50 या इतने ही pico amps के बराबर होता है जो की छोटा है यहां emeritium 241 से होने वाले ionizing radiation से बहने वाले current की amount के लिए एक baseline provide करता है हाला कि जब इन vents के माध्यम से cylinder में धुआ आता है तो परियावरण और परिस्थितियां बदल जाती है smoke में बहुत ज्यादा carbon monoxide, carbon dioxide ज्यादा कालिक या ज्यादा complex carbon structures बिना जले हुए पदार्थ volatile compounds और कही अलग तरह के components होते हैं इसी तरह जब आग से smoke, small ring, combustibles या जले हुए popcorn ionization chamber में मौझूद होते हैं तो यह alpha particles के साथ-साथ ionized air molecules और electrons दोनों को रोकता है इस तरह electrons को उपर की plate तक पहुचने से रोकता है और positive ions को नीचे की plate तक पहुचने से उपर की plate में electrons नहीं जाने का मतलब है कि कोई current मौझूद नहीं है और current की इस कमी को नीचे इस microchip में मापा जाता है जो piezoelectric alarm को trigger करता है जिससे आप alert हो जाएं कि आख लगी है या आप खाना बनाना नहीं जानते हैं इस application में alpha particles का use किया जाता है तीन प्रकार के radiation की वज़े से alpha, beta और gamma alpha particles में सबसे बड़ी ionizing potential होती है दूसरे शब्दों में वे सबसे ज्यादा ions प्रेड्यूस करते हैं और जब कोई smoke नहीं होता है तब ionization chamber में current का flow steady होता है इसके लावा alpha particles को भारी मात्रा में energy के साथ बाहर निकाला जाता है और वास्तव में उन्हें किसी भी चीज से रोग दिया जाता है ऐसा इसलिए है क्योंकि वो helium nuclei है जो beta या gamma particles से कहीं ज्यादा बड़े हैं बस कुछ centimeters हवा plastic का एक पतला ठुकला या skin cells की कुछ layers alpha particles को रोकने के लिए काफी है हाला कि gamma particles और photons ज्यादा खतरनाक होते हैं क्योंकि वो बहुत दूर से ज्यादा मोटे object से भी travel कर सकते हैं और केवल dense metals जैसे lead या concrete की परते ही उन्हें रोक सकती है और beta particles तवचा के माध्यम से travel कर सकते हैं लेकिन aluminium की एक पतली सी sheet भी उन्हें रोक सकती है तो आएए आपके तीन संभावित सवालों का जवाब देते हैं Emeritium 241 radioactive क्यों है इसे कैसे produce किया जाता है और अंत में क्या दूसरे तरह के smoke detector भी है खैर Emeritium 241 periodic table में यहाँ नीचे है इसके nucleus में 95 protons और 146 neutrons है और इसके shell में 95 electrons है आप इस idea से familiar होंगे कि एक जैसे charges एक दूसरे को repel करते हैं खैर यहाँ हमारे पास 95 positive charges और कुछ neutrons है जो मजबूत nuclear force से चिपके हुए हैं हाला कि इन 95 protons का repulsive force और neutron के लिए उनका ratio nucleus को unstable बनाता है जिसके परिणाम सरूप इसकी दो neutron और दो protons को repel करने की संभावना है और इसी तरह यह neptunium 237 में बदल जाता है इस smoke detector में हमारे पास 300 nanograms emeritium है जो लगभग 750 trillion atoms के बराबर है और 432.2 years के समय में यह नंबर emeritium 241 के 375 trillion atoms और neptunium 237 के 375 trillion atoms में डिके हो जाएगा वैसे neptunium 237 भी radioactive है और alpha particles को emit करता है लेकिन proton से neutrons का बहतर stable ratio होने के कारण इसका 2.14 million सालों का आधा जीवन है तो फिर चलिए दूसरे question पर चलते है emeritium 241 produce कैसे होता है खेर बलकी interesting बात यह है कि यह nuclear power plants में plutonium 239 और 240 के plutonium 241 में neutron activation के साथ generate होता है और फिर plutonium बाद में beta particle को emit करता है और emeritium 241 में decay होता है इसका मतलब है कि सभी ionizing smoke detectors में कुछ ऐसे material होते हैं जो nuclear reactor से आते हैं वैसे यह emeritium emeritium oxide के form में होता है और safety के लिए इसके उपर gold की sheet होती है हर एक smoke detector में इतनी कम amount में emeritium होता है कि एक nuclear power plant से generated एक single gram से हजारो smoke detectors या उससे ज्यादा भी produce हो सकते हैं अंत में क्या smoke का पता लगाने का कोई और तरीका है? और जवाब है हाँ, smoke का पता लगाने का दूसरा सबसे आम तरीका photoelectric sensor और light का यूज करना है लेकिन इन दो तरीकों के अलावा भी कई तरीके हैं photoelectric smoke detectors में एक chamber में एक तरफ LED और दूसरी तरफ एक sensor होता है हाला कि इस chamber में light का बाहर जाने का सीधा पात नहीं होता है और इस तरह sensor तक नहीं पहुँच पाती chamber में plastic के additional टुकडे जोड़े जाते हैं ताकि इसे ऐसा बनाया जा सके कि reflected light भी sensor तक ना पहुँच सके हाला कि जब smoke होता है तो smoke के particles LED से light को deflect करते हैं इसे smoke में फैला देते हैं और इस तरह sensor थोड़ी सी light को देख सकता है जो smoke के alarm को शुरू करने के लिए trigger करता है Smoke detector के हर एक design के कई फाइदे और नुकसान है हम उन्हें यहां cover नहीं करेंगे लेकिन अगर आप चाहें तो Wikipedia के articles पढ़ सकते हैं दो जरूरी बात आपके घर में पूरी तरह से सुरक्षित है लेकिन कई चीजों की तरह यह भी खाने के लिए सुरक्षित नहीं है दूसरा हमारे explanation में हमने smoke detector के ionization chamber की circuitry को आसान बनाया वास्तव में उपर का metal cylinder भी एक ionization chamber है और circuitry बीच वाली disk के voltage को महसूस करती है और उपर वाले chamber में होने वाली ionizing activity की तुलना नीचे वाले chamber में reference ionizing activity से करता है ताकि यहाँ पता चल सके की धुआ कब होता है यहाँ एक schematic इसे explain कर रहा है और ध्यान दें, कुछ designs में chambers में voltage flip किये गए है इसके बाद हम दो topics के बारे में बात करेंगे जो smoke detectors से related है जो हैं अलग-अलग तरह के atoms की counter intuitive size और geiger counters कैसे काम करते हैं इसलिए बने रहें क्योंकि यह वास्तव में interesting topic है आईए इस वीडियो के sponsor PCBWay के बारे में बात करें PCB सरल होने से लेकर जैसे smoke detector के अंदर सिर्फ दो dozen holes और निशान के साथ बेहत complex हो सकती है जैसे की GPUs के अंदर जिनमें सैक्डो components, कई layers अंदर चलने वाले हजारो traces और हजारो connection points वाले ball grid arrays है PCBWay competitive price और बहतरीन standards के साथ सिंपल से लेकर complex तक किसी भी PCB को manufacture कर सकते है इसके अलावा PCBWay, PCB assembly CNC machining और 3D printing जैसी services भी देता है साथ ही wireless earbuds में पाए जाने वाले flexible PCBs भी manufacture करता है PCBWay से आप 5 डॉलर जितनी कम कीमत में standard boards और 78 डॉलर में उससे ज्यादा complex PCB खरी सकते हैं और फिर एक senior engineer finished product में perfection ensure करने के लिए खुद आपकी मदद करेगा इसके अलावा आप कम से कम 30 डॉलर में board assemble करवा सकते हैं और आप सीधे PCBWay के engineers के साथ काम करेंगे जो assembly process के दौरान pictures भेज सकते हैं नीचे description में दिये गए link का इस्तमाल करके PCBWays की website पर नजर डालें ठीक है तो चलिए जल्दी से smoke detectors से related दो topics पर बात करते हैं atomic size और geiger counters जैसा कि आप जानते हैं कि atoms बहुत छोटे होते हैं लेकिन क्या आपको लगता है कि जैसे जैसे atomic number बढ़ता है atoms का size भी बढ़ता जाता है चलिए चेक करते हैं यहाँ 11 proton के साथ sodium और यहाँ 95 protons के साथ emerycium है जब हम empirical measurements के आधार पर atomic radii को देखते हैं तो sodium वास्तव में emerycium से बढ़ा होता है यह बलकि उल्टा है क्योंकि आप सोचेंगे कि जैसे जैसे हम ज्यादा protons, neutrons और electrons को जोडते हैं atoms का size correspondingly बढ़ता जाएगा तो फिर sodium emerycium से बढ़ा क्यों है खैर इसका इस fact से लेना देना है कि positive charges और negative charges एक दूसरे से attract होते हैं बहुत ही भारी मात्रा में force के साथ example के लिए एक pure protons को एक gram pure electrons से 100 meter की दूरी पर रखा जाए तो positive charges और negative charges 1500 trillion tons के force के साथ एक दूसरे को attract करेंगे जो की 440 billion Saturn V rockets के force के बराबर है कल्पना नहीं कर सकते है ना atoms में भी कुछ ऐसा ही होता है emerycium में 95 protons होते हैं और वे इन 95 electrons को इतनी मजबूती से पकड़ते हैं कि एक emerycium atom का radius sodium के size से केवल थोड़ा सा ही छोटा है यहां periodic table का 3D representation है और हर एक element की height दिखाती है कि हर एक atom कितना बड़ा है atomic radius में size में बढ़त उधारण के लिए है argon से potassium तक electrons, shells की number और configuration में बढ़त के परिणाम सुरूप है जबकि हर एक column के नीचे के radius की बढ़त inner shell electrons के outer shell electrons को repel करने के कारण होती है और left से right radius में कमी nucleus में protons और shells में electrons के बीच attractive force के कारण होती है एक interesting बात यह है कि emiratium 241 sodium से थोड़ा छोटा है लेकिन इसमें proton और neutron की संख्या लगभग 11 गुना है और इसके कारण emiratium sodium की density से 14 गुना ज्यादा है density में यह trend बाकी elements पर भी लागो होता है यहाँ osmium है इसका एक छोटा सा atomic radius है और यह nature से पाए जाने वाले सभी elements में सबसे dense है इस episode को समाप्त करने के लिए आईए Geiger counters के बारे में जानते हैं संशिप्त में कहें तो Geiger counters के fundamental principles smoke detectors से मिलते जुलते हैं इस tube में हमारे पास एक ionization chamber है mica से बनी इस खिडकी से radiation enter करता है और gas से electrons को हटाता है खास कर argon हम एक central rod पर positive voltage लगाते हैं फिर आसपास के cylinder में negative voltage लगाते हैं और नतीजन ionized argon negatively charged wall की तरफ आता है जबके electrons central rod की ओर travel करते है लगबग 500 से 1000 volt पर use किया जाने वाला voltage ज्यादा मजबूत होता है और यह high voltage ionization का एक avalanche बनाता है जो beta particles का पदा लगाने के लिए जरूरी होता है क्यूंकि उनके पास alpha particles जितना ionizing potential नहीं होता है फिर हम current को मापते हैं और जब current में spike होता है तो इसका मतलब है कि कुछ radiation particles खिड़की में घुज गए है और chamber में कुछ gas को ionized कर दिया है Geiger counters के लिए बहुत से और design elements है लेकिन क्यूंकि इसके fundamental principle smoke detectors के समान है हमें उनके बारे में बात करना interesting लगा Smoke detectors, atomic sizes और Geiger counters के लिए यह आज काफी है हमारा मानना है कि future में engineering education पर जोर देने की जरूरत होगी और हमारे सपने को support करने के लिए अपने सभी Patreon और YouTube के membership sponsors के अभारी है यदि आप YouTube member है या Patreon पर हमें support करना चाहते है तो description में दिये गए link देख सकते है यह branch education है और हम 3D animations बनाते हैं जो हमारी modern world को चलाने वाली technology के बारे में गहराई में बात करती है इन में से किसी एक card पर click करके और branch वीडियो देखे या subscribe करने के लिए यहां click करें अन्तक देखने के लिए धन्यवाद